हाई गाईज, वेलकम टो बी नैचरल सीक्रेट्स आज की वीडियो में मैं आपके साथ शाय करने वाली हूँ एक डियाइवाई टोनर जिसे मैंने ग्लेसरीन से बनाया है ग्लेसरीन के बहुत सारे यूजेस एंड बेनिफेट्स है जो आपकी स्कीन के लिए बहुत अच्छे माने जाते है यह ग्लेसरीन मैंने मैडिकल से परचेस किया है और इसकी शेल्फ लाइफ थ्री यर्स है यह 25 ग्राम है आपकी नज़ी की मैडिकल पर जो भी ग्लेसरीन एवेलेबल है आप वो ले सकते है टोनर बनाने के लिए हमें वन स्पून ग्लेसरीन चाहिए इतना टोनर जो यह बनकर रैडी होगा यह आपकी फुल बॉड़ी पर लग जाता है जब भी आप बनाना फ्रेश ही बना कर यूज करना और फॉर स्पून हमें इसमें रोज वाटर एड करना है वैसे आप DIY रोज वाटर भी यूज कर सकते हैं मैं उपर आई बटन पर लिंक लगा दूँगी आप प्लीस चेक कर लेना मेरी वो वीडियो इसे अच्छे से मिक्स कर ले अब इसमें मैं इवियोन 400 विटामिन E की कैपसुल का ओईल एड करने वाली हूँ यह ऑप्शनल है अगर आप चाहते हैं कि इस टोनर के और भी जादा अच्छे रिजल्ट आपको मिले तो आप यह एड कर सकते हैं इस टोनर को आपको रात में अपलाए करना है फुल बॉडी पर आप इसे लगाए अगर आप नहीं चाहते फुल बॉडी पर लगाना तो हाथ पर गले पर फेस पर भी आप इसे लगा सकते हैं यहां तक सिर्फ लिप्स पर भी इसे लगा सकते हैं ग्लेसरीन लिप्स के लिए बहुत अच्छा होता है इसे आप खाली कंटेनर में निकाल ले अगर आपके लिप्स बहुत ज़्यादा डाक है ब्लैक है तो इसे बेबी पिंक बनाने के लिए आप ग्लेसरीन लगा सकते हैं लेकिन अगर आप सिर्फ ग्लेसरीन को ऐसे ही लगाओगे लिप्स पर तो वो बहुत ही चिप-चिपी लगती है बेचैनी सी होती है आपको नीन भी नहीं आएगी और इस तरह का टोनल स्कीन पर लगाने के बाद आपकी स्कीन एकदम फ्रेश फिल होती है क्योंकि इसमें रोज वाटर है विटामिन E से आपकी स्कीन के सारे प्रॉब्लम्स तूर हो जाएंगे और ग्लेसरीन से आपकी स्कीन सॉफ्ट हो जाएंगी तो इसे आप एक बाद जरूर ट्राय करना वैसे तो यह आल टाइप स्कीन को सूट करता है लेकिन अगर आपकी बहुत जादा सेंसिटिव स्कीन है तो आप पैश्टे जरूर ले लेना अपने कान के पिछे से थोड़ा सा लगा कर चेक कर लेना आपको सूट होता है या नहीं फिर आप इसे लगा सकते हैं ग्लेसरीन आपकी स्कीन से सारी गंदगी को निकाल लेता है ग्लेसरीन बहुत ही अच्छा क्लींजर के रूप में काम करता है और अगर आपके फेस पर बहुत जादा गंदगी होगी तो आपको पिंपल्स भी आने लगेगे तो इसके लिए टोनर बेस्ट है इसे एक बास करना मुझे कमेंट करके बताना आपको मेरी वीडियो कैसी लगी बाई